हेलो दोस्तों, polytechnic learning seven seven classes में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको आपका जो डाउट है कि सेकेंड राउंड की जो हमारा Counselling का रिजल्ट है वो कब आएगा और उसके बाद उसकी यानी कि seat अलॉटमेंट कब आपकी होगी सेकेंड राउंड की Counselling का, और उसमें से डॉक्यूमेंट veryfication आपको कब करवाना होगा, ठीक है ना, इसकी सारी इन्फॉर्मेशन मैं दूंगा। सबसे पहले इसके मैं आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट जो आपकी क्वेरीज हैं, बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे, उसको भी यहाँ पर आपको ले लेता हूँ। देखिए दोस्तों, मैं पहले से आपको बता देता हूँ कि अगर आपने फर्स्ट राउंड में Counselling करवा ली थी, यहाँ से समझ लीजिए, अगर आपने फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन करवा लिया था और रजिस्ट्रेशन के बाद आपने कॉलेज भर दिए थे, कॉलेज भरने के बाद आपको दोस्तों कोई भी कॉलेज नहीं मिला है, ठीक है ना, अगर आपको कोई भी कॉलेज नहीं मिला है और सेकेंड राउंड की आप Counselling में भाग लेना चाहते हैं तो दोस्तों आपको कुछ भी करना नहीं पड़ेगा, आप सेकेंड राउंड की Counselling में भाग ले लेंगे, ठीक है ना। यहाँ इतना समझ लीजिए, आपको सेकेंड राउंड की Counselling में जो भी रिजल्ट आएगा फिर आपको मिल जाएगा। अगर दोस्तों आपको कोई भी कॉलेज मिल गया है, इतना समझ लीजिए, अगर आपको कोई कॉलेज मिल गया है और आपने अगर फ्रीज कर दिया है तो फ्रीज कर दिया है तो दोस्तों आप कोई ऑप्शन नहीं है, आपको डॉक्यूमेंट veryfication करवाने जाना होगा। अगर दोस्तों आपने फ्लॉट कर दिया होगा तो आपको तीन हज़ार रुपये जमा करने होंगे, इसके बाद आप नेक्स्ट राउंड की Counselling में भाग ले पाएंगे। अगर आपने दोस्तों फ्लॉट कर दिया है तो फ्लॉट करने के बाद आपको आ, अब आपको कोई भी दोस्तों आप एक्स्ट्रा चॉइस फिल या लॉक नहीं कर पाएंगे। अगर आप फ्रेश आपने रजिस्ट्रेशन किया है सेकेंड राउंड में, तभी दोस्तों आप न्यू, न्यू चॉइस भर पाएंगे और उसे लॉक कर पाएंगे, ठीक है। तो ये आपका डाउट मैंने क्लियर कर दिया है, ये सभी बच्चों का बहुत सारा डाउट आ रहा था। अब यहाँ पर बात करते हैं कि हमारे जो सेकेंड राउंड की Counselling, अगर आपने दोस्तों सेकेंड राउंड की Counselling में पार्टिसिपेट कर लिया है तो उसका seat अलॉटमेंट कब होगा और उसके डॉक्यूमेंट veryfication कब करवाने जाना होगा, उसके बारे में सारा का सारा आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा। सो वीडियो को प्लीज़ आप पूरा और अच्छे तरीके से देखिएगा, आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल वीडियो रहेगा, ठीक है ना दोस्तों। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये हमारा फर्स्ट राउंड का रिजल्ट का और सारा का सारा दिया गया है यहाँ पर, आप देख लीजिए दोस्तों, ठीक है ना। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमारा फोर्थ, ये फर्स्ट राउंड की जो हमारी फ्रीज और जो भी था वो हमारा सत्रह से उन्नीस के बीच था। अभी दोस्तों आप सभी के कमेंट्स आ रहे थे कि सर हमारा अभी उन्नीस तारीख को यानी कि कॉलेज बंद है, या जैसे आज आज संडे ही है, इसके पहले किसी को उपलक्ष्य में कॉलेज बंद था और आपका डॉक्यूमेंट veryfication नहीं हो पाया, तो आपको क्या करना है उसके लिए मैं सेपरेट वीडियो अभी दे दूंगा, आप जाके अभी चेक कर लेना चैनल पे, उसका भी वीडियो आपको मिल जाएगा। यहाँ पर हम लोग सेकंड राउंड की बात करते हैं तो दोस्तों सेकंड राउंड पर आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर कि सेकंड राउंड का दोस्तों यहाँ पर सेकंड राउंड का रजिस्ट्रेशन कब से होगा, तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर सेकंड राउंड का रजिस्ट्रेशन कब से हो रहा था, तो ये दोस्तों हमारा अठारह से उन्नीस के बीच होना था, ठीक है ना। आप साफ साफ यहाँ पर देख सकते हैं, साफ साफ लिखा हुआ है। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों हमारे seat अलॉटमेंट कब होगी, तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि बीस तारीख को हमारी seat अलॉटमेंट हो जाएगी, यानी कि कल जो हमारी सेकेंड राउंड की Counselling का जो रिजल्ट है वो आ जाएगा। थोड़ा सा लेट हो सकता है, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, जैसे ही आएगा रिजल्ट मैं आपको बता दूंगा, इस चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। दोस्तों अगर आप न्यू हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन कर लीजिए, ताकि आपको तुरंत कोई भी अपडेट हो तुरंत आपको मिल जाए, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं फिर दोस्तों ऑनलाइन इसमें जो फ्रीज एंड फ्लॉट का जो ऑप्शन है और डॉक्यूमेंट veryfication का है वो कब तक का है दोस्तों सेकेंड राउंड में, तो वो दोस्तों हमारा है इक्कीस तारीख से लेकर के बाईस तारीख के बीच में।
ठीक है ना। इसके बाद आप वहाँ पर फ्लीट फ्रीज एंड फ्लॉट का जो भी ऑप्शन है वो आपका इक्कीस बाईस यानी कि बाईस तारीख तक सारा का सारा चलेगा, ठीक है ना। फिर इसके बाद थर्ड राउंड की Counselling इक्कीस तारीख से, फिर इक्कीस तारीख से ही थर्ड राउंड की Counselling भी स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। और इक्कीस बाईस के बीच हमारा रजिस्ट्रेशन भी, डॉक्यूमेंट veryfication भी होगा। इसके बाद और भी दोस्तों थोड़ा सा पॉइंट यहाँ पर या आप ध्यान दीजिएगा कि आपका जो डॉक्यूमेंट veryfication है वो थोड़ा सा डिले भी हो सकता है, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ये तो रहा हमारा nd राउंड की Counselling का सारा का सारा शेड्यूल कि आपका seat Allotment कब होगा और डॉक्यूमेंट veryfication कब होगा। दोस्तों आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, मैंने सारा का सारा बता दिया है। अगर फिर भी कोई आपको डाउट है बचता है तो प्लीज़ आप कमेंट्स करके आप हमें बता सकते हैं। देखिए दोस्तों कमेंट्स में आपका उसके बाद रीकमेंट्स का रिप्लाई करना थोड़ा सा मुश्किल हो पाता है। सो प्लीज़ दोस्तों आप सभी मुझसे जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके इंस्टाग्राम पे भी जुड़ जाइए, ताकि वहाँ मैं आपकी हेल्प कर सकूँ। आपके क्वेश्चन सारे एक साथ, क्योंकि वहाँ पर आ जाते हैं इंस्टाग्राम पर, पर मैं आप, आपके एक साथ सारे क्वेश्चनों का रिप्लाई देने में सक्षम हो पाता हूँ। तो दोस्तों आप अगर न्यू हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और इसी तरह की इंपॉर्टेंट अपडेट आपको polytechnic Counselling से लेकर के हर एक polytechnic से जुड़ी हर एक चीज़ के बारे में यहाँ मैं आपको अपडेट देता रहूँगा, ठीक है ना दोस्तों। तो न्यू हो तो चैनल सब्सक्राइब करके अभी अपने सभी दोस्तों में भी शेयर कीजिए। कोई भी डाउट्स हो प्लीज़ पूछ लीजिएगा। थैंक यू दोस्तों।